आप सब लोग मिद करता हूं अच्छे होंगे फिर से नए वीडियो में आप सब का स्वागत है मेरा नाम साहिल आज हम आपको दिखाने वाले हैं जो हमारे घर पर कुर्बानी के लिए बकरा रखा गया था उस बकरे के बारे में और वही सारी चीज़े देखाएंगे आज बकरेत का दूसरा दिन है तो अभी हम घर से मेरे अपने घर से निकल चाहूं अभी स्कूल पर हैं यहां पर जहां पर पढ़ता था यह सिर्फ फाइब क्लास तक है तो हम लोग काफी टाइम पहले इसमें कर डाइक से चले आए हम लोग और अभी चल रहे सबसे परदेटा थोड़ा साई कराएंगे जाके तो असा बाल साही करा लेंगे उसके बाद नपी कामें तोढ़ा चाओल लेना है बिरयानी वाला चाओल लेओकर फिर घर पर चलेंगे और आप लोग दिखाएंगे चोलो फिर चलते हैं कि वासी करी दोस्तों हॉ ओदा हैं कि अधी हम लोग क् जो कह गया था था चाहती हैं दोंगा तो थोड़ा ऐली लगए बाल-वाल के सःई कि अजया करने के पदने ख़्द च्हॉत्स एस था पुराने कुछरने के रहा हैं तो मात्रों 10-20 उर्पे में हो जाता है कामतिक इतना सार करने के बाद भी दाड़ी जो सेफ होता है डाड़ी को सेटिंग एटिंग कुछ भी करा लो 20 उर्पे में हो जाता है कितरा भी अच्छे से कड़ा लो प articles वाल के विमर पर जातहिं है है यह विघर में हमारे शक्राइब । उसके बाद आप हो गया जाता है चाल लेने चाह्वल लेते चेलें जे गहर पे पिर यांएं नस्ता करेंगे बहुत रुख लगाए तो नस्ता कुछ करेंगे इसके जो कि आयाए लेव अंदे दस्वा आधी दस्वाला चेना देना दस्वाला नीच जए कोई लेगा है सूरत है कि यह सब्सक्राइब ज़ लेगी अ ऐस आसद़स दो प्योंड़ थेल्ड ज़शना जे दरेंगे एदरेंगे है टुरय अज्छ Ruby कर लिया अभी चलते हैं कि अफ्ला को बहुत ट्राइमोंепर करकेश चलते हैं दुखानने यह पूंप्षा प्रे निल्प पूंपशी कि अखर बन से हैं ढुंद बनाया ऐख तो कि मैं ढ़्य बनाया भूसे बनाया, इसका पूरा वीडियो आपको दिखा रहे हम अगा नहीं आरोग जो है अच्छा है बहुर कापी है जो है गाइस हेलो गाइस तो वीडियो में आपको दिखा दिया समचीज अब भी तो बारा बज़रे शरीप वहां टाइम है अधी इसरीuben वहोंगे शवश्श्व जो था और सब कट़ेब अधर बनने हैं अधर शमके पार्फंप कड़ाना ही डिगी तो शकुं цен बारि वीडियो बने के अलेयाशों तो उतना भी नहीं तो इसलिए हमने वीडियो नहीं बनाए जायता और आगे बनाएंगे वीडियो दिखाएंगे आप सब लोग को बने रहे वीडियो में देखिए और वीडियो हमारे कैसा लगा वी बताएगा सही से तो वीडियो नहीं बन पाएगी क्यों हमें सब्सक्राइ बैस दूंगा और बने रहे वीडियो में देखते रहे हैं